अगिल भारती अखाड़ा परिशद के अध्यक्ष महंत नरेंध किरी की सुमवार को हुई संदिक्द परस्थतियों में मौत ने सभी को चौका कर रख दिया है। साधू संतों की सबसे बड़ी संस्था अखाडा परिशत के अध्यक्ष की मौत प्रयागराच के बागंबरी मट में हुई फिलहाल मौत की वज़ा भी साफ नहीं है जहां एक तरफ इस खबर के बाद साधू संतों में शोक की लहर है तो वहीं दूसरी तरफ महंत नरेंद्र गिरी की मौत को लेकर सवाल भी उठ रहे है आपको बता दे नरेंद्र गिरी की शव के पास से लगभग पाँच पन्नों का एक सुसाइट नोट मिला है मौके से मिले हुए सुसाइट नोट में सबसे महत्रपूर ये है कि इसमें महंत के सबसे करीबी शिष्य रहे आनंद गिरी लेटे हनमान जी के पुजारी आध्या तिवारी और उनके बेटे संदीर तिवारी के नाम के साथ लिखा है कि वो उनके व्यवहार से आहत थे सुसाइट नोट में लिखा है कि उन्होंने पूरा जीवन साममान के साथ जिया फिलहाल इस प्रकरण में पुलीस आनंद गिरी को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है नरेंद गिरी की मौत के बाद तमाम बड़ी सियासी हस्तियों ने उनको श्रधांजली अर्पित की प्रधान मंत्री मोती ने ट्वीट कर दुख जताया वहीं प्रयागराज पहुँचकर सीम योगी ने महत नरेंद गिरी के अनतिम दर्शन की इस दोरान उन्होंने कहा कि इस घटना का पर्दा फार्श होगा जो भी दोशी होगी उसे कानून के तहट सजादी जाएगी एक परिश्ट धर्माचारे और अखड़ा परिशत के अध्यक्स से जुड़ावा मामला है उन्हें इस पूरे केस की प्रोपर्टी का हिस्सा मानते वे पुलिस के एक टीम जो है के एडी जी जॉन आई जी रेंज और डी आई जी प्रियागराज इप्टीनो और मडला युक्त प्रियागराज इस सभी अधिकारी एक साथ मिलकर के टीम वर के साथ इस कारिक्तरम पागे बढ़ा रहे है तो वहीं डिप्टी सीएम केशिव प्रसाद बोरे, डॉक्टर दिनेश शर्मा, पूर्फ सीएम अखलेश यादव, ब्स्प सुप्रीमो मायावती समेथ तमाम लोगों ने इस घटना को अत्यत दुखत बताया और इस पूरे प्रक्रण की सही जाज कराकर न्याय दिलाने की बात कही